हमारे इस प्रोड़क्ट का नाम है गैलवेदा गुडूची गुडूची यानि की गिलोई सर ये जो प्रोड़क्ट है हमारा गैलवेदा का गुडूची यानि गिलोई इसके मेन इंग्रेडियंट्स मुख्य तत्व क्या है सर वैसे तो जो गिलोए है उसके बारे में आपको भी आगे बहुत डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ इसके अंदर जो मुख्य तत्व हैं उसमें अलकलोइड्स हैं कलाइकोसॉइड्स हैं और स्टेरॉल्स हैं ये थोड़े टेक्निकल वर्ड्स हैं जो आपको समझने में थोड़े से परिशानी देंगे क्योंके हम लोग मेडिकल प्रोफेशन से नहीं हैं तो मैं आपको इन इंग्रेडियंट्स के बारे में थोड़ा सा और विस्तार से बताता हूँ इसके अंदर जो सर्ब मुख्य तत्व है उसकी क्या विशेश्टाएं हैं जो इसके मुख्य तत्व हैं उसमें सबसे पहले हम बात करते हैं गुडुची की गुडुची या टिनस्पॉरा को संस्कृत में अमरतवल्ली भी कहा जाता है गुडुची को गिलोई, अमरिता, आदी नामों से भी जाना जाता है गिलोई में गिलोईन नामग ग्लुकोसाईड और टिनोस्पॉरिन उसके अलावा पॉमरिन, एवं टिनोस्पॉरिक, ऐसिट पाया जाता है इसके अलावा गिलॉय में कॉपर, आइरन, फॉस्फोरस, जिंक, कैल्शियम और मेगनीज भी परचूर मात्रा में मिलते हैं गुडूची यानि की गिलॉय के इनी औशदिये गुणों को गैलवे, अपनी आयरुवेदिक रेंच गैलवेदा में लेकर आईए दोस्तो और ये कैपसिल के फॉर्म में हैं सर इसके साथ गैलवेदा गुडूची यानि गिलॉई के क्या क्या benefit है वो भी आप हम सब को बताएं जरूर कुश गुडूची यानि की गिलॉई बिमारियों को दूर करने के अलावा शरीर की रोक प्रतिरोधक शक्ती यानि की इम्मुनिटी की जो शमता है उसे बढ़ाने में भी साहयक है इसके साथ साथ इसमें anti-inflammatory गुन होने के कारण ये सासों से संबंदित रोगों में आराम दिलाने में बहुत प्रभावशाली है इसके साथ साथ गिलॉय यानि की गुडूची कफ को नेंतरित करती है और immunity power को बढ़ाती है जिससे अस्तमा और खांसी जैसे रोगों से बचाव होता है और फेफडे स्वस्त रहते हैं गिलॉय शरीर की immunity power को बढ़ाता है जिससे सर्दी जुकाम समेत कई तरह के संक्रमिक बिमारियां से बचाव होता है अगर आप गौर से देखें तो इस समय जो COVID-19 की अगर मैं बात करूंग जो चल रहा है कुछ इसमें अगर आप देखें तो सबसे ज़्यादा परिशानी ल यह इतना शानदार इतना बढ़िया प्रोड़क्ट है तो आखिर यह प्रोड़क्ट है कितने का सर्व सबसे पहले मैं आपको यह बताता हूं इससे लेना कैसे है जो गैलवे गुडूची गिलॉय है इसे आपको दिन में एक या मैक्सिमम दो कैप्सूल लेनी है इसके अला अगर आप एक दिन में एक कैप्सूल की कीमत पड़ेगी अगर आप एक दिन में दो कैप्सूल लेते हैं तो यह कीमत दस रुपे परती दिन पड़ेगी जो कि हमारी सेहत को ठीक रखने के लिए कुछ भी नहीं है सर जितना मैंने प्रोड़क्ट के बारे में सुना जैसा आपने बीच में भी बताया इस समय जो पूरे देश के हालात हैं जो लोगों के साथ जिस तरह के चैलेंजिस हैं उसमें मैं फिर बोलूँगा इस प्रोड़क्ट को लेके भी ये प्रोड़क्ट भी हमारे हर डिस्ट्र उनको इस प्रड़क की विशेष्टा पता है बहुत सारे लोग आज अलरीडी इस प्रड़क को यूज कर रहे होंगे और जो नहीं कर रहे हैं मैं ये कहना चाहूंगा आप इस प्रड़क को जरूर यूज करें ये वाके में रामबान है बहुत सारी ऐसी बिमारियां जैसे की देंगू हो गया उसके अलावा आपका जो ये किसी भी तरह के संक्रमन है उसके अंदर ये बहुत लाबदायक है और ये आपकी हेल्थ के लिए एक बहुत वंडर्फुल प्रड़क्ट है